होली का नाम आते ही फ्रेंड्स सबसे पहले जहन में ठंडाई का नाम आता है। ठंडाई रिफ्रेशिंग ड्रिंक के साथ साथ इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक भी है। इसे आप सिर्फ होली ही नहीं बल्कि इसे आप गर्मियों में भी पी सकते हैं। ये पेट को काफ़ी ठंडक देता है। तो चलिए ठंडाई को आज हम लोग तीन तरह की फ्लेवर में बनाएंगे, बनाना फ्लेवर, क्लासिक फ्लेवर और ice cream flavour. Hello friends, welcome back to my SeemaFoodHut. तो चलिए फिर अब ठंडाई को बनाना शुरू करते हैं। ठंडाई को बनाने के लिए सबसे पहले ठंडाई मसाला का एक बेस तैयार करेंगे। तो अब बाउल में डालेंगे 12 से 14 काजू, 15 से 16 बादाम, 10 से 12 करीब पिस्ता, लगभग डेढ़ बड़ी चम्मच वाटरमेलन सीड्स, एक बड़ी चम्मच छोटी वाली सौंफ, आप चाहें तो बड़ी वाली भी सौंफ इसमें डाल सकते हैं। लगभग 2 चम्मच डालेंगे पॉपी सीड्स यानी कि पोस्तो दाना, 7 से 8 छोटी हरी वाली इलायची और थोड़े से डालेंगे रोज़ पेटल। चाहे तो आप ड्राई रोज़ पेटल भी इसमें डाल सकते हैं। अब लगभग इसमें एक बड़ी कप जितना गुनगुना पानी डालेंगे। नॉर्मल पानी डालकर भी आप इसे 6 से 7 घंटे के लिए सोख होने के लिए छोड़ सकते हैं, पर गुनगुना पानी डालने से ये आधे घंटे में ही सोख हो जाता है। अब इसमें थोड़े से केसर के धागे डालेंगे। फ्रेंड्स, मार्केट की ठंडाई में काली मिर्च ज़रूर से पड़ते हैं, पर मुझे काली मिर्च की स्ट्रॉन्ग टेस्ट पसंद नहीं है। आप जब भी ठंडाई बनाएं 10 से 12 काली मिर्च इसमें ज़रूर से डालें। ये ठंडाई का मेन इंग्रेडिएंट है। अब इसे आधे घंटे के लिए सोख होने के लिए छोड़ देते हैं। अब आधा घंटा हो गया है, सभी अच्छे से अब फूल गए हैं। अब इनको मिक्सर जार में डालकर बारीक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, एकदम बारीक सा पेस्ट बनकर अब तैयार हो गया है। ये अब हमारा ठंडाई का बेस मसाला तैयार हो गया। इस बेस मसाला से आप अपनी मनचाही फ्लेवर की ठंडाई तैयार कर सकते हैं। अब सबसे पहले बनाना फ्लेवर की ठंडाई तैयार करेंगे। इसके लिए मैं एक ब्लेंडिंग जार ले ली हूँ। इस जार में डालेंगे एक बड़ी चम्मच ठंडाई बेस मसाला, फिर डालेंगे पके केले की स्लाइसेस, 2 बड़ी चम्मच चीनी और इसमें डालेंगे अब 250 एम एल चिल्ड दूध। अब इसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ब्लेंड हमें यहाँ इतना करना है कि केला पेस्ट फॉर्म में हो जाए और दूध में अच्छी झाग आ जाए। ये देखिए, दूध अब गाढ़ी गाढ़ी सी हो गई है और इसमें झाग भी बहुत अच्छी आई है। ये अब हमारा बनाना फ्लेवर की ठंडाई बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे ग्लास में सर्व करते हैं। अब ऊपर से थोड़े से केले की स्लाइसेस डालेंगे। काजू, पिस्ता और बादाम की स्लाइसेस से इसकी अब गार्निशिंग करेंगे। तो ये देखिए, अब हमारी टेस्टी हेल्दी बनाना ठंडाई बनकर अब तैयार हो गई है। अब बनाएंगे क्लासिक फ्लेवर की ठंडाई। ब्लेंडिंग जार में डालेंगे 2 बड़ी चम्मच ठंडाई बेस मसाला, 2 चम्मच चीनी। चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, इतने में ये नॉर्मल मीठा होगा। अब इसमें डालेंगे 250 एम एल चिल्ड दूध। ठंडाई बनाने के लिए हमेशा आप चिल्ड दूध का ही इस्तेमाल करें, नहीं तो ठंडाई पीने का मज़ा नहीं आएगा।
अब जार के ढक्कन बंद कर इसे ब्लेंड करेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी इस पर झाग आई है, यानी कि ये अब अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हमारी क्लासिक फ्लेवर की ठंडाई बनकर अब तैयार हो गई है। तो चलिए फिर इसे अब ग्लास में सर्व करते हैं। ऊपर से कुछ गुलाब की पंखुड़ी और कुछ ड्राई फ्रूट से इसकी गार्निशिंग कर देते हैं। देख रहे हैं हमारी सिंपल सी क्लासिक फ्लेवर की ठंडाई टेस्टी के साथ साथ इसकी लुक काफ़ी रिच लग रही है। अब बनाएंगे आइसक्रीम फ्लेवर की ठंडाई। तो ब्लेंडिंग जार में डालेंगे एक बड़ी चम्मच ठंडाई बेस मसाला, दो चम्मच चीनी, 250 ml chilled दूध और अब इसमें डालेंगे वेनिला आइसक्रीम। आप अपनी टेस्ट और फ्लेवर के अकॉर्डिंग इसमें आइसक्रीम को डालें। अब जार के लिड को बंद कर इसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ये देखिए ये कितनी अच्छी से ब्लेंड हुई है। तो चलिए अब इसे ग्लास में सर्व करते हैं। अब बची हुई आइसक्रीम को ऊपर से डालेंगे और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और नट्स से इसकी गार्निशिंग करेंगे। देख रहे हैं फ्रेंड्स, आइसक्रीम फ्लेवर की ठंडाई टेस्टी के साथ साथ इसकी कितनी गॉर्जियस लुक लग रही है। अब हमारी तीनों फ्लेवर की ठंडाई बनके तैयार हो गई है। ये तीनों ठंडाई बहुत ही टेस्टी है। इसकी बनाने की प्रोसेस भी बहुत ही इजी है। आप इस होली इस ठंडाई को ज़रूर बनाएं। तो फ्रेंड्स, ठंडाई के बिना तो होली अधूरा लगता है। होली से लेकर गर्मियों के सीज़न तक ठंडाई पीना सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है। इसे पीने से पेट की ठंडक के साथ साथ काफ़ी रिफ्रेशिंग फील होता है। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स कि आपको मेरी ठंडाई की रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो मुझे सब्सक्राइब करें, Like और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि मेरे आने वाले video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और नीचे मेरा Instagram हैंडल फ्लश हो रहा होगा, आप वहां भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं अगले video में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.